omshanti. तेईस दिसंबर की शुरुआत में आप सबका स्वागत है। कोई भी परिस्थिति हो, उसका सोल्यूशन हमें एक सेकंड में मिल सकता है, अगर हम ज्ञान और योग के अनुसार देखें तो उस परिस्थिति को। तो आज परमात्मा पिता हमें इसी चीज़ के बारे में बताना चाह रहे हैं कि ज्ञान और योग की शक्ति से हर परिस्थिति को सेकंड में पास करने वाले महावीर भवा। परिस्थिति जो पर से स्थिति आए मतलब किसी और की वजह से हमारी जीवन में कोई परिस्थिति आए, किसी और व्यक्ति की वजह से या किसी वस्तु की वजह से या किसी भी वैभव की वजह से या किसी भी हलचल की वजह से पाँच तत्वों के। तो महावीर अर्थात सदा लाइट और माइट हाउस। सो माइट आती है हमारी परमात्मा को याद करने से, लाइट आती है हमें नॉलेज से, विवेक से। ज्ञान लाइट है, ज्ञान है लाइट और योग है माइट। जो इन दोनों शक्तियों से संपन्न है वह हर परिस्थिति को सेकंड में पास कर लेते हैं। अगर समय पर पास न होने के संस्कार पड़ जाते हैं तो फाइनल में भी वह संस्कार फुल पास होने नहीं देते। अगर समय पर पास न होने के संस्कार पड़ जाते हैं तो फाइनल में भी वह संस्कार फुल पास होने नहीं देते हैं। कि अगर हमारे संस्कार बार बार फेल होने के, बार बार उलझन में आने के, बार बार कंफ्यूज होने के बन जाएं, तो जो फाइनल पेपर आएगा लास्ट में शरीर छोड़ने का या ड्रामा के एंड होने का, तो उस समय भी वो हमें पास नहीं होने देंगे, बिकॉज संस्कार ही हमारे वैसे बन चुके हैं, आदत ही वैसी बन चुकी हैं। जो समय पर फुल पास होता है उसको कहते हैं पास विद ऑनर। अगर आप किसी पेपर को बैक पेपर लेते जाएंगे, second attempt, third attempt, fourth attempt, तो आप फुल पास नहीं होते, उसमें आपको दाग लग जाता है। तो इसी तरीके से परमात्मा कहते हैं जो समय पर फुल पास होता है उसको कहते हैं पास विद ऑनर। धर्मराज भी उसको ऑनर देता है। धर्मराज मतलब कि हमने धर्म अनुसार, मुझ आत्मा ने धर्म अनुसार, शांति, प्रेम, सुख, आनंद, खुशी अनुसार मैंने अपनी कर्मेंद्रियों के ऊपर राज किया कि नहीं किया, कि मैंने इनको गवा दिया। नहीं देखना था देख लिया बुरा, नहीं सुनना था सुन लिया बुरा, नहीं बोलना था बुरा बोल दिया। तो परमात्मा कहते हैं ये फिर धर्मराजपुरी में आपको ऑनर नहीं मिलेगा, धर्मराजपुरी में आपको हिसाब देना पड़ेगा। धर्मराजपुरी मतलब सूक्ष्म वतन, और ये सूक्ष्म वतन है कहाँ, ये हमें सिखाया जाता है परमात्मा पिता के ज्ञान में, जो कि सात दिन का कोर्स है, एक घंटा प्रतिदिन का। अभी आइए समझिए कि कैसे ज्ञान और योग से हम परिस्थितियों को हम पार कर सकते हैं। omshanti इसके साथ।